तब शेमिद्धों में आपका सवागत है और हम आपको बताएंगे चिरॉणजी क्या फायदे हो ति Ugh अगर सभी तरीखे से उसे चिरॉणजी का इस्तमाल किया हुआ तो हेल्थ बावती चुकाम होने पर दो चमच चिरॉंजी को पीज कर इसे घी में चौक कर एक क्लास तूर में उबाल कर गरम गरम पानी के साथ अगर अब लेंगे तो जुकाम में आपको काफी लाग मिलेगा फिर खुजली दो चमच गुलाब चल में दो चमच चिरॉंजी और कुछ सिंदूर को मिलाकर पीज लें कुछ सिंदूर एक सिंदूर होता उसे मिल जाएगा और फिर इसे खुजली वाले हिस्सों में लगाने से खुजली में आराम मिलता है कोशिश करें कि इसे जादा नहीं लगड़े हैं फिर पित्ती यदि आपके शरीर पर पित्ती निकलाया हो तो चिरौंजी को पीस कर इसका लेट तयार करें और इसे शरीर पर लगाएं और आदा आदा चमत रोजाना चार बार चबाद चबाद कर खाएं ऐसा करने से आपको बहुत आराम मिलेगा फिर अगर हैं जिदि आपको मूँ पर छाले पढ़ गए हो और आप इसे परशान तो रोजाना तीन-चार पर चिरौंजी को चबा चबा कर खाने से मूँ पर निकला हुआ छाला ठीक हो जाता है फिर शक्ति वर्दक है चिरौंजी हमारे शरीर के लिए बहुत ही शक्ति वर्दक होता ह चिरौंजी का हलूआ बना कर खाने से आपके शृरीर को बहुत ही फायदा होगा यह यह अपनी पतलित शरीर से पर्शान है तो सैंचिरौंजी का हलूआ ज़रूर घए इससे बढ़न भड़ेगा फिर इससे खूनसाफ होता है जी हान यह सत्थ Keeping इत्स वर्दक को फ्यों यदि आप अपने चेहरे पर चमक और सुन्दर्ता लाना चाहते हैं तो चिरॉंची को गुलाब जल से बीज कर इसका लेप बनाकर इससे अपने चेहरे पर लगा ले अब कुछ देर इसे सुख्णी के लिए छोड़ दे जब लेप सुख्ण चाहे तो सुख्य लेप को रगड रगड़ कर लेप को उतारिए और फिर साफ पानी से अपने चेहरे को दोले इस प्रकेडिया को रोजाना साथ दिलों तक करने से आपके चेहरे के सुन्दता में निखा रहा जाएगा अगर आपको बदन दर्थ हो रहा है तो अगर आपको बॉड़ी में पेन है तो आप चि आज मांकर देख सकते हैं आपको फॉर्ण राज मिलेगे तो धन्यवाद आप हमारे चेहरे पर सब्सक्राइब करें और अपनी कमेंट केशिए धन्यवाद